नमस्कार साथियों, चैनल हिंदी विषय साहित्य में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। और आज की इस रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ के अंतर्गत आज ये हमारी चौथी क्लास है, चौथी कक्षा है। तीन कक्षाएँ हम इसकी कर चुके हैं, जहाँ तीसरी कक्षा में अंतिम हमने सिद्ध साहित्य को पढ़ा था, जो कि वज्रयान की ही एक बौद्धों का, बौद्धों के जो धर्म से वज्रयान शाखा निकली उसकी ही एक प्रवृत्ति के रूप में उभर के आया। आज हम पढ़ेंगे शुक्ल के इस ग्रंथ के अंतर्गत nath sahitya. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि कहीं भी उन्होंने अलग से टॉपिक नहीं दिया है कि सिद्ध साहित्य, nath sahitya, लेकिन ये इसी क्रम में लिखा हुआ नहीं है, लेकिन ये nath sahitya आज से हम शुरू कर रहे हैं। आशा करती हूँ कि आपको जो मैं पढ़ा रही हूँ वो समझ में आ रहा होगा। समझ में आ रहा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि यदि आपको समझ में आ रहा हो तो इस महान ग्रंथ को हम आगे पढ़ें, और ये समझ में ही नहीं आ रहा, आपको कोई लाभ ही नहीं हो रहा तो व्यर्थ है, मेरा समय भी व्यर्थ है, क्योंकि अभी बहुत कुछ आप लोगों को परीक्षा का करवाना है। तो फिर और दूसरी बात, आप सभी लोगों के पास ये पुस्तक होगी, लेकिन आप में से बहुत लोगों का अनुरोध मेरे पास पहले भी आया कि शुक्ल की पुस्तक हमें समझ में नहीं आती है, प्लीज़ मैम आप समझाइए। इसके बाद मैंने वीडियो बना के आपसे पूछा भी, आप लोगों में से उत्तर हाँ में आया, सकारात्मक उत्तर आया, उसके बाद ही मैंने ये कक्षा को शुरू किया है। मैं ऐसा इसलिए आपसे कह रही हूँ क्योंकि आप लोग कमेंट करके कोई भी छोटा कुछ भी मुझे ये बताइए कि कितने लोग मेरी इस कक्षा को ले रहे हैं, यानी जो नियमित मेरे विद्यार्थी हैं उनमें से कितने लोग इस कक्षा को ले रहे हैं। यदि आप लोग देख रहे हो इस कक्षा को तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। शुरू करते हैं हमारा nath sahitya. सिद्ध साहित्य को बहुत अच्छे से हमने पढ़ लिया था, बहुत व्याख्या हमने कर ली थी, इससे ज़्यादा उसकी व्याख्या पॉसिबल है भी नहीं। अब आगे बढ़ जाते हैं nath sahitya. गोरखनाथ के नाथ पंथ का मूल भी बौद्धों की यही वज्रयान शाखा है, यानी जिस शाखा से सिद्ध निकले हैं उसी शाखा शाखा से नाथ निकले हैं। गोरखनाथ के नाथ पंथ, यानी कि यदि आपसे पूछा जाए कि नाथ पंथ का प्रवर्तन किसने किया तो सही उत्तर होगा गोरखनाथ। ठीक है, कौन सी शाखा से हुआ? बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा से। चौरासी सिद्धों में गोरखनाथ भी गिन लिए गए हैं, इनकी गिनती भी चौरासी सिद्धों में कर ली जाती है गोरक्षप नाम से। यानी सिद्ध और नाथों का मूल वही था, लेकिन इन नाथों में क्या विभिन्नता थी, क्यों ये सिद्धों से अलग हो गए, इसको आज की कक्षा में हम समझेंगे। और प्रतियोगी परीक्षाओं, विशेषतः नेट और असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए तो इस बुक की एक एक लाइन को ध्यानपूर्वक समझना आवश्यक है। तो वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। और ये वो वीडियोस नहीं है जहां आप इसकी लंबाई पे ध्यान देंगे, आप ये ध्यान देंगे कि इस कक्षा में हमने कितना सीखा और जो हमने सीखा क्या वो हमें पहले से आता था। यदि आपको ये सब पहले से पता था तो बहुत अच्छी बात है, वो भी मुझे कमेंट में बताइएगा। और यदि मेरे माध्यम से आप कुछ नया सीख रहे हैं तो वो भी कमेंट में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप ध्यानपूर्वक कक्षाओं को देख रहे हैं और वास्तव में इस बुक से कुछ प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझ पर ही डिपेंड ना रहिए, बल्कि मैं जो आपको समझा रही हूँ उसमें से दो लाइनें जो भी आपको समझ में आई हैं आप लिखिए। जैसे कि कक्षा में टीचर पढ़ाने के बाद होमवर्क देती है, उसी से तो पता चलता है, या अचानक खड़े करके प्रश्न पूछ लेती है, तब पता चलता है कि आप ध्यानपूर्वक किताब पढ़ रहे हो या नहीं। तो प्लीज़ आपको जो भी समझ में आया हो सिद्ध साहित्य से संबंधित, कि आपको सिद्धों का साहित्य कैसा लगा, क्या वो आपको मार्ग अच्छा लगा, हम व्यस्क हैं, कुछ तो आपके विचार रहे होंगे ना ये तीस मिनट जो आप मेरे साथ अपने व्यतीत करते हो, तो उससे संबंधित कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य लिखिए ताकि आप स्वयं भी जुड़ें, आपको भी इंटरेस्ट आएगा कि कल की कक्षा में क्या हम नया सीखने वाले हैं। ठीक है, बढ़ते हैं। पर यह स्पष्ट है कि उन्होंने अपना मार्ग अलग कर लिया। योगियों की इस हिंदू शाखा ने, अब देखिए ध्यान दीजिएगा, हिंदू शाखा, इसमें हिंदुत्व के गुण है, वज्रयानियों के अश्लील और विभत्स विधानों से अपने को अलग रखा। यद्यपि शिव शिव सॉरी शिव शक्ति की भावना के कारण कुछ श्रृंगारमयी वाणी भी नाथ पंथ के किसी किसी ग्रंथ जैसे शक्ति संगम के तंत्र में मिलती है। अब इसमें क्या अलग बात हो गई, ये लोगों हिंदू शाखा के हो गए, इन्होंने हिंदुत्व की भावना को ग्रहण कर लिया। कैसे कि जो उनकी अश्लीलता थी वज्रयानियों में, जो अश्लील प्रवृत्तियां थी, विविध विकारित उनके जो विधान थे, उससे अपने को अलग कर लिया। और जैसा कि मैंने आपको कल की कक्षा में समझाया, कक्षा नंबर तीन में, कि साधना पद्धति तो बहुत श्रेष्ठ है, अपनी शरीर की शक्तियों को जागृत करना, ज्ञानेंद्रिय बनना, जितेंद्रिय बनना, ज्ञानेंद्रियों पर काबू करना, अपनी कर्मेंद्रियों पर काबू करना, मन को साधना, ये सब तो बहुत महान प्रवृत्ति है। ये उनमें भी बहुत अच्छी बात थी सिद्धों में। अब उनकी जो गंदी बात थी, विकृत जो चीज़ थी, वो इन्होंने छोड़ दी, तो ये तो एक बहुत अच्छा धर्म निकल के हमारे सामने आ गया, पंथ निकल के सामने आ गया। लेकिन ये याद रखिएगा कि जब एक ही चीज़ से दो निकलते हैं ना, तो बहुत जो पीछे के जो शिष्य आते हैं ना, वो उस चीज़ को नहीं समझ पाते, थोड़ा मेल घालमेल हो ही जाता है, वो इनमें भी आएगा, देखेंगे। गोरख ने पंत पतंजलि के उच्च लक्ष्य, पतंजलि जब भी हम योग साधना की बात करते हैं तो संस्कृत के इनका हम बहुत नाम देते हैं, योग गुरु हैं ये हमारे प्राचीन। तो गोरख ने क्या किया, इससे स्वयं को अलग कर लिया सिद्धों के अश्लील रूप से, और उच्च लक्ष्य ईश्वर प्राप्ति को लेकर हठ योग का प्रवर्तन किया। हठ योग का प्रवर्तन किसने किया? सर्वप्रथम गोरखनाथ जी ने किया। वज्रयानी सिद्धों का लीला क्षेत्र भारत का पूर्वी भाग था, जिसको कि हम देख चुके हैं, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, कल की कक्षा में हम देख चुके हैं। गोरख ने अपने ग्रंथ का प्रचार देश के पश्चिमी भागों राजपूताने और पंजाब में किया। ठीक है, पंजाब में नमक के पहाड़ों के बीच बालनाथ योगी का बहुत स्थान बहुत दिनों तक प्रसिद्ध रहा। जायसी के पद्मावत में भी बालनाथ का टीला आया है, यानी कि इनके पीठ के रूप में, सिद्ध पीठ के रूप में रहा, नाथ पीठ के रूप में यह। तो अब पूर्व में तो वो सिद्धों का फैला हुआ है, तो वहां ना करके ये इधर की तरफ आ गए, पश्चिम की तरफ आ गए। ठीक है, अपोजिट दिशा में बिल्कुल राजपूताने और पंजाब में इन्होंने अपने इस मत का प्रदर्शन किया। गोरखनाथ के समय का ठीक पता नहीं। राहुल सांकृत्यायन जी ने वज्रयानी सिद्धों की परंपरा के बीच उनका जो स्थान रखा है उसके अनुसार उनका समय विक्रम की दसवीं शताब्दी आता है।
ठीक है? उनका आधार वज्रयानी सिद्धों की एक पुस्तक रत्नाकर जोपम कथा है, जिसके आधार पर ये कहा है ना, राहुल संस्कृतायन ने तो इस पर काफी काम किया है ना, तो उन्होंने क्या कहा, जो आधार दिया है रत्नाकर जोपम कथा के अनुसार, जिसके अनुसार मीननाथ के पुत्र मत्स्येंद्रनाथ कामरूप के मछवाहे थे, मच्छिंद्रनाथ इनके गुरु थे और चट टिपा के शिष्य होकर सिद्ध हुए थे। पर सिद्धों की अपनी सूची में संस्कृताय जी ने ही मच्छिंद्र को जालंधर का शिष्य लिखा है, जो परंपरा से प्रसिद्ध चला आता है। जालंधर, जालंधर के बाद मच्छिंद्र, मच्छिंद्रनाथ, मत्स्येंद्रनाथ और उसके बाद गोरखनाथ। गोरखनाथ के गुरु मत्स्येंद्रनाथ यानी मच्छंदरनाथ कहते हैं। वैसे इनके तो बहुत सारे वो आ, मैंने सुना है, जब ये भरथरी का मेला लगता है ना, अलवर में है इनकी सिद्धपीठ भरथरी का मेला है ना, तो वहाँ नाथ संप्रदाय के जो जोगी आते हैं और जब ये गाँव में प्रचार प्रसार करने, क्योंकि राजस्थान से हूँ मैं, तो प्रचार प्रसार तो इनके वो बड़े बड़े डेक लगा के और उस पर गुरु मच्छंदर नाथ और जो जोगी गोरखनाथ की चलती है कि उसने अपने गुरु को भी पराजित कर दिया, ऐसा शिष्य था, तो इनकी खूब कथाएँ सुनते थे। और जैसा मैंने कहा, निम्न वर्ण में इन लोगों का प्रचार और पैठ अधिक थी। संस्कृतायन जी ने, सांस्कृत्यायन जी ने सॉरी गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ थे, ये तो प्रसिद्ध है ही। संस्कृतायन जी ने मीननाथ या मीनपा को पालवंशी राजा देवपाल के समय में अर्थात संवत 900 के आसपास ठहराया है। उस समय इन्होंने किस, यह समय उन्होंने किस आधार पर स्थिर किया पता नहीं। यदि सिद्धों की उक्त पुस्तक में मीन के राजा देवपाल के समय के होने का उल्लेख होता तो वे उसकी ओर विशेष रूप से आकर्षित करते। चौरासी सिद्धों के नामों में हेरफेर होना बहुत संभव है। हो सकता है कि गोरक्षपा और चौरंगी पा नाम पीछे से जुड़ गए हों और मीन पा से मच्छिंद्र का नाम श्याम के अतिरिक्त कोई संबंध ना हो, नाम साम्य के अंतर्गत कोई संबंध ना हो, के अतिरिक्त कोई संबंध ना हो। यानी कि ये, ये सब चीज जैसा कि मैंने कहा कि लिखित तो कुछ है नहीं, तो इसमें बहुत कुछ संदिग्ध भी हो सकता है। ब्रह्मानंद ने दोनों को बिल्कुल अलग माना भी है। सरस्वती भवन स्टडीज के अंतर्गत देखने को ये मिल जाएगा। संदेह यह देखकर भी होता है कि सिद्धों की नामावली में और सब सिद्धों की जाति और देश का उल्लेख है, पर गोरखनाथ और चौरंगी का कोई विवरण नहीं। अतः गोरखनाथ का समय निश्चित रूप से विक्रम की दसवीं शताब्दी मानते नहीं बनता। तो दसवीं शताब्दी किसने माना है? राहुल सांस्कृत्यायन ने माना है, लेकिन शुक्ल जी का जो अपना रिसर्च है, जो शोध है, उसके आधार पर ये समय उन्हें सही नहीं लगता। महाराष्ट्रीय संत ज्ञानदेव ने, जो अलाउद्दीन के समय संवत तेरह सौ अट्ठावन में थे, अपने को गोरखनाथ की शिष्य परंपरा में कहा है। उन्होंने यह परंपरा इस क्रम में बताई है: आदिनाथ, मच्छिंद्रनाथ, गोरखनाथ, गहनीनाथ, निवृत्तिनाथ और ज्ञानेश्वर। ठीक है, तो ज्ञानेश्वर को तो हम सभी जानते हैं, महाराष्ट्र के जो संत हैं नामदेव, ज्ञानदेव प्रसिद्ध, तो उन्होंने अपने को गोरखनाथ की परंपरा का बताया है।
इस महाराष्ट्र परंपरा के अनुसार गोरखनाथ का समय महाराज पृथ्वीराज के पीछे आता है। नाथ परंपरा में मत्स्येंद्र नाथ के गुरु जालंधर नाथ माने जाते हैं। भौट के ग्रंथों में भी सिद्ध जालंधर आदि कहे गए। भौट के ग्रंथ, भौट शब्द आपको थोड़ा सा याद आया, ये वही भौट प्रदेश है जहाँ ये चले गए थे और राहुल सांकृत्यायन यहाँ से बहुत सी पुस्तकों को लेकर आए थे। सब बातों का विचार करने से हमें ऐसा प्रतीत होता है कि जालंधर ने ही सिद्धों से अपनी परंपरा को अलग की और पंजाब की ओर चले गए, क्योंकि भौट में जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये सब लोग आ, मतलब आक्रमण जब हुए बख्तियार खिलजी वगैरह ने तोड़ा, ये कक्षा नंबर दो में मैंने आपको बताया था। कक्षा नंबर तीन में तो सिद्धों की प्रवृत्तियों को स्पष्ट किया था, कक्षा नंबर दो में मैंने आपको बताया था ये, तब ये लोग भौट देश की ओर चले गए थे। तो ये तब तक एक थे, लेकिन फिर है कि इन सिद्धों से सर्वप्रथम अलग कैसे हुई नाथ संप्रदाय, क्योंकि दोनों ही वज्रयानी शाखा से निकले हुए हैं, तो ऐसा लगता है कि जालंधर नाथ सबसे पहले अलग हुए और पंजाब चले गए। वहां कांगड़े की पहाड़ियों तथा और स्थानों में रमते रहे। पंजाब का जालंधर शहर उन्हीं का स्मारक बन पड़ता है, जान पड़ता है। जालंधर है ना, शहर काफी प्रसिद्ध है। नाथ संप्रदाय के किसी में भी जालंधर को किसी किसी ग्रंथ में जालंधर को बालनाथ भी कहा है। नमक के पहाड़ों के बीच बालानाथ का टीला बहुत दिनों तक प्रसिद्ध रहा। मच्छेंद्र जालंधर के शिष्य थे। नाथपंथियों की ये धारणा ठीक पड़ती है। मीनपा के गुरु चरपटी चरपटीनाथ हो सकते हैं, पर मच्छिंद्र के गुरु जालंधर ही थे। यानी जालंधर, जो जालंधर शहर जब पंजाब में उन्होंने प्रचार किया, तो अब आपको याद भी रहेगा कि नाथों की शाखा कहाँ से सर्वप्रथम निकली, बालनाथ का टीला, पंजाब, जालंधर। अब तो आपको याद रहेगा ना कि जालंधर की शिष्य परंपरा में कौन हुए, मच्छिंद्रनाथ और गोरखनाथ। और इन्हीं की में किसने ना, महाराष्ट्र के जो संत हैं ज्ञानदेव, जिनको हम भक्ति काल के अंतर्गत भी पढ़ेंगे, वो इसी परंपरा में थे। ये चीजें क्लियर हो गई, आगे बढ़ते हैं। सांकृत्यायन जी ने गोरख का जो समय स्थिर किया है वह मीनपा के राजा देवपाल का समसामयिक और मच्छिंद्र के पिता मान मानकर मच्छिंद्र का मीनपा से कोई संबंध न रहने पर उक्त समय मानने का कोई आधार नहीं रह जाता और पृथ्वीराज के समय के आसपास ही विशेषतः कुछ पीछे गोरखनाथ के होने का अनुमान होता है। ये शुक्ल जी कह रहे हैं, तो आप ये देख सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा क्योंकि आजकल जो प्रश्न पूछे जाते हैं भाई काफी गहराई से पूछे जा रहे हैं और पंक्तियां उठा उठा के पूछी जा रही हैं, तो जो कभी नहीं पूछा गया वो अब पूछा जाएगा। और इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है कि सभी से ज़्यादा समय हमें मिल रहा है इस लॉकडाउन के कारण, तो भैया परीक्षा का जो पैटर्न है डेफिनेटली वो इससे प्रभावित होगा और थोड़ा सा कठिन तो आएगा, वो एक अलग बात है कि हम अपनी तैयारी पूरी करके जाएंगे। जिस प्रकार सिद्धों की संख्या चौरासी प्रसिद्ध है, उसी प्रकार नाथों की संख्या नौ। अब लोग नवनाथ और चौरासी सिद्ध कहते सुने जाते हैं, नवनाथ और चौरासी सिद्ध कहते हुए सुने जाते हैं।
गौरक्षा सिद्धांत संग्रह में मार्ग प्रवर्तकों के नाम गिनाए गए हैं, जो नाम गिनाए गए चौरासी सिद्धों के आपको पढ़ के सुनाए थे तो नौ नाथों के भी पढ़कर सुना देती हूँ। नागार्जुन, जड़भरत, हरिश्चंद्र, सत्यनाथ, भीमनाथ, गोरक्षनाथ, चरपट, जालंधर और मलयार्जुन। इन नामों में नागार्जुन, चरपट और जालंधर सिद्धों की परंपरा में भी हैं। नागार्जुन प्रसिद्ध रसायनी भी थे। ठीक है, नागार्जुन का तो हमने पढ़ा है ना, ये रसायन शास्त्र के ज्ञाता थे और नागार्जुन और पता नहीं कौन से राजा का विवाद भी और वो सब है। नाथपंथ में रसायन की सिद्धि है। नाथपंथ सिद्धों की परंपरा से ही छटकर निकला है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसलिए ये तीन नाम नागार्जुन, चरपट और जालंधर, ये शिष्य सिद्धों में भी देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जालंधर, जलंधर ने ही सर्वप्रथम सिद्धों से अपने को अलग किया। आगे देखते हैं, इतिहास से इस बात का पता लगता है कि महमूद गजनवी के भी कुछ पहले सिंध और मुल्तान में भी कुछ मुसलमान बस गए थे, जिनमें कुछ सूफी भी थे। बहुत से सूफियों ने भारतीय योगियों से प्राणायाम आदि की क्रियाएँ भी सीखी, इसका उल्लेख मिलता है, यानी ये चीज हमें लिखित में मिलती है हमारे ग्रंथों में। अतः गोरखनाथ चाहे विक्रम की दसवीं शताब्दी में हुए हों चाहे तेरहवीं में, उनका मुसलमानों से परिचित होना अच्छी तरह माना जा सकता है, क्योंकि जैसे कहा जा चुका है उन्होंने अपने पंथ का प्रचार पंजाब और राजपूताने की ओर किया और इधर ही कौन आके बच गए थे? महमूद गजनवी से पहले भी कुछ मुसलमान सिंध और मुल्तान में आकर बस गए थे। तो ये यानी कि मुसलमान सूफियों का नाथों से कुछ मिलन टाइप आप कह सकते हैं। आगे देखते हैं, इतिहास और जनश्रुति श्रुति से इस बात का पता लगता है कि सूफी फकीरों और पीरों के द्वारा इस्लाम को जनप्रिय बनाने का उद्योग भारत में बहुत दिनों तक चलता रहा। पृथ्वीराज के पिता के समय में ख्वाजा मुइनुद्दीन के अजमेर आने और अपनी सिद्धि का प्रभाव दिखाने के गीत मुसलमानों में अब तक गाए जाते हैं। चमत अब इसी के लिए अब देखिए ये चीज़ों को जोड़िएगा, जैसे मैंने कहा Hindisahitya को समझने के लिए इतिहास को भी थोड़ा सा समझना जरूरी है। अब ये कह रहे हैं पृथ्वीराज के कुछ पीछे ही गोरखनाथ हुए, ऐसा शुक्ल मानते हैं और प्रमाण भी दे रहे हैं। और इन्हीं के इस शासन काल में शेख मुइनुद्दीन चिश्ती आए थे अजमेर, उनकी ख्वाज अजमेर इनकी राजधानी थी, पृथ्वीराज अजमेर में शासन करते थे और वहाँ पे उनकी जो सभी जानते हैं अजमेर की ख्वाजा मुइनुद्दीन की दरगाह तो प्रसिद्ध है। अब चमत्कारों पर विश्वास करने वाली भोली भाली जनता के बीच अपना प्रभाव फैलाने में इन पीरों और फकीरों को सिद्धों और योगियों से मुकाबला करना पड़ा, जिनका प्रभाव पहले से जमा चला रहा था। भारतीय मुसलमानों के बीच विशेषतः सूफियों की परंपरा में ऐसी अनेक कहानियाँ चली हैं जिनमें किसी पीर ने किसी सिद्ध या योगी को करामात में पछाड़ दिया। कई योगियों के साथ ख्वाजा मुइनुद्दीन का भी ऐसा ही करामाती दंगल कहा जाता है। तो अब ये लोग जब नए आए, सूफी साधना, इस्लाम धर्म का जब प्रवर्तन हुआ, आक्रमण हुए और ये सूफी लोग आए, तो पहले से जो गरीब जनता के बीच ये जो चली आ रही थी करामात वाली बात, तो वो नाथ साधु भी करते थे और सिद्ध साधु भी करते थे। तो अब क्या हुआ, अब इनको अपना प्रभाव जमाना है, तो इन्होंने इस तरीके की कहानियाँ प्रचलित करी कि वो पीर जो है उनके मोइनुद्दीन चिश्ती हैं, उन्होंने उस योगी को हरा दिया, उस सिद्ध को हरा दिया, उस नाथ को हरा दिया। तो करामाती दंगल इस तरीके का इनका चलता रहता। देखिए ये चमत्कार तो ये नाथपंथी भी करते थे। नाथपंथी आप जानते हैं ना, कन कनफटे जो साधु होते हैं, कानों में एक बड़ा सा कुंडल पहने रहते हैं। योगी आदित्यनाथ हो ना, हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, ये भी तो नाथ संप्रदाय में ही दीक्षित है और गो ये गोरखपुर इनका प्रमुख मठ भी है, जहाँ के मठाधीश थे। ठीक है, आगे देखते हैं। ऊपर कहा जा चुका है कि ये वही नाथ संप्रदाय है ना, कि गोरखनाथ की हठयोग साधना ईश्वरवाद को लेकर चली थी, अतः उसमें मुसलमानों के लिए भी आकर्षण था। अब आप चीजों को समझिए कि जो सिद्धों का वो था उसमें तो ईश्वर के लिए कुछ स्थान था ही नहीं, वो स्वयं को ही सोई सोई पिंडे सोई ब्रह्मंडे और जाने क्या क्या मान के चल रहे थे, लेकिन इसमें ईश्वरवाद था। नाथों ने तो ईश्वर को माना, हिंदू प्रवृत्ति को जब अपनाया तो मुसलमानों के लिए भी आकर्षण था। ईश्वर से मिलाने वाले योग हिंदू और मुसलमानों दोनों के लिए एक सामान्य साधना के रूप में आगे आगे रखा जा सकता है, क्योंकि दोनों का ही अंतिम लक्ष्य साधना का ईश्वर प्राप्ति है। यह बात गोरखनाथ को दिखाई पड़ी थी। उसमें मुसलमानों को अप्रिय मूर्ति पूजा बहु देवोपासना की आवश्यकता नहीं थी, अतः उन्होंने दोनों के विद्वेष भाव को दूर करके साधना की एक सामान्य मार्ग निकालने की संभावना समझी थी और वे उसका संस्कार अपनी शिष्य परंपरा में छोड़ गए थे। अब ये नाथपंथी हैं, ये भी हठयोग की साधना करते थे, है ना। देखा होगा ना आपने, गोवर्धन में जाते तभी चारों तरफ आग जला के धुनी रमा के साधु बैठे होते हैं, कोई नीचे सिर करके ऊपर पैर कर लेता है, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। तो वो भी एक इनके ही तत्व अंग है ना साधना के। तो अब इन्होंने देखा कि ये एक ही चीज है, ईश्वर को तो दोनों ही प्राप्त करते हैं, लेकिन ये मूर्ति पूजा को नहीं मानते इस्लाम वाले और बहुदेवोपासना को भी नहीं मानते, तो उन्होंने उसको हटा दिया और अपनी एक मतलब संभाव स्थापित करने के लिए एक पद्धति चलाई। नाथ संप्रदाय के सिद्धांतों ग्रंथों में ईश्वर उपासना के बाह्य विधानों के प्रति उपेक्षा प्रकट की है। घट के भीतर ही ईश्वर को प्राप्त करने पर जोर दिया गया है। वेद शास्त्र का अध्ययन व्यर्थ ठहराकर विद्वानों के प्रति अश्रद्धा प्रकट की गई है। तीर्थाटन आदि निष्फल कहे गए। जैसा कि मैंने आपको कहा कि जब एक ही शाखा से निकल के आएंगे दो धर्म, तो उनमें कुछ सामान्यता प्रवृत्ति भी तो होंगी एक सी, जो दोनों में एक सी होंगी। तो ये चीजें सिद्धों में भी हैं और नाथों में भी। अब इससे संबंधित कथन देखते हैं। पहला है योग शास्त्रम पठेन नित्यम किमन्य शास्त्र विस्तरे। दूसरा है न वेदो वेद इहर्य वेदा वेदो निगद्यते परमात्मा विद्यते येन सह वेदो वेद उच्यते। न संध्या संधित्याहु संध्या संधि निर्गते सुषुम्ना संधि न प्राण स संध्या संधि रुच्यते। अंत साधना के वर्णन में हृदय दर्पण कहा गया है, जिसमें आत्मा के स्वरूप का प्रतिबिंब पड़ता है।
हृदय दर्पणम यस्य मनस्तत्र विलोकयेत दृश्यते प्रतिबिंबेन आत्मरूपम सुनिश्चितम। परमात्मा की अनिर्वचित, अनिर्वचनीयता इस ढंग से बताई गई है। शिवम न जानामि कथम वदामि, शिवम न च जानामि कथम वदामि। इसके संबंध में सिद्ध लुईपा भी कह गए हैं, भावना होई अभावना होई अहसे सिंबो को पतियाए। नाद और बिंदु की संज्ञाएँ वज्रयान सिद्धों में बराबर चलती रही। गोरख सिद्धांत में भी उनकी व्याख्या इस प्रकार की गई है। नथांशो नाद्यो नदांशम प्राण शक्ति अंशो बिंदु बिंदुरांश शरीरम। शक्ति का अंश बिंदु है और बिंदु का अंश है शरीर। गोपीनाथ कविराज द्वारा संपादित है, ये गोरक्षा सिद्धांत संग्रह में संग्रहित है पंक्तियाँ। आगे देखते हैं, नाद और बिंदु। देखिए अब ये नाद और बिंदु है ना, ये जो चीज़ है, ये इन नाथों की विशेषता है। नाद और बिंदु के योग से जगत की उत्पत्ति सिद्ध और हठयोगी दोनों मानते हैं। तीर्थाटन के संबंध में जो भाव सिद्धों का था, वही हठयोगियों का भी रहा। चित्त शोधनम प्रकरण में वज्रयानों के आदि सिद्ध आर्यदेव कर्णरिपा का वचन है। प्रतरन्नपि गंगायाम नैव श्वास शुद्धम महर्ति तस्माद्यर्थ्या पुषाम तीर्थ स्नानम तो निष्फलम। क्योंकि अपने शरीर को सिद्ध, शुद्ध करिए, मन को शुद्ध करिए, क्योंकि तीर्थों का स्थान तो तीर्थों का स्नान निष्फल है। धर्मो यदि भवेद स्नानात् कर्तव्यतानाम कृतार्थनाम नक्तम दिवम प्रविष्टानाम मत्स्यतादीनाम तो का कथा। मत्स्य अगर शरीर के गंगा में स्नान करने से ही अगर धर्म का पालन हो जाता और पवित्र हो जाता तो मत्स्य यानी वो जो मछली है उससे ज़्यादा भाव उसके भागों का तो कहना ही क्या। जनता के बीच इस प्रकार के प्रभाव क्रम से ऐसे गीतों के रूप में निर्गुण पंथियों द्वारा आगे भी बराबर फैलता रहा, निर्गुणपंथी संतों द्वारा। गंगा के नहाए कहो हो नर तरी गे, मछली न तरी जाको पानी में घर है। तो ये इसी का तो अर्थ हुआ, ये जो यहाँ सिद्धों और नाथों में था, इसको भक्ति काल में इस परंपरा का पालन किसने किया? निर्गुणपंथी संतों ने। निर्गुणपंथी संत आप जानते होंगे, उसके प्रवर्तक हैं कबीर निर्गुण मत के। तो उन संतों में भी बराबर यह चलता रहा। यहाँ पर यह बात ध्यान में रखना आवश्यक है कि चौरासी सिद्धों में बहुत से मछुए, चमार, धोबी, डोम, कढ़ार, लकड़हारे, दर्जी, बहुत से शूद्र कहे जाने वाले लोग थे। अतः जाति पाति के खंडन करने का कारण तो वो अपने आप ही थे, खंडन करता तो अपने आप ही थे, क्योंकि ये संप्रदाय में जैसे मैंने कहा कि इन दोनों संप्रदायों की जो प्रभाव है वो निम्न वर्ग में था, तो वो तो अपने आप ही जाति प्रथा का विरोध करेंगे। ये प्रवृत्ति कबीर में भी है, तो ये तो स्वतः ही है। नाथ संप्रदाय भी जब फैला तब उसमें जनता की नीची और अशिक्षित श्रेणियों के बहुत से लोग आए जो शास्त्रज्ञ ज्ञान संपन्न न थे, जिनकी बुद्धि का विकास बहुत पहले सामान्य कोटि का था, पर अपने को रहस्यदर्शी प्रदर्शित करने के लिए शास्त्रज्ञ पंडितों और विद्वानों को फटकारना वे ज़रूरी समझते थे। सदगुरु का महत्व में सिद्धों में भी, उनमें भी बहुत अधिक था। तो ये क्यों? अब क्योंकि वो तो शास्त्रज्ञ, शास्त्रों को पढ़ते हुए अशिक्षित जनता, जैसा कि मैं आपको क्लियर कर चुकी हूँ बार बार नहीं कहूँगी, तो ऐसा इनके लिए ये ज़रूरी था कि ये उनको फटकार लगाएँ। यहाँ छो जाओ बेटू, या निन्नू कर लो, या निन्नू कर लो, मैं आपको निन्नू का बैठ ठीक है, मेरी गुड़िया, क्योंकि थोड़ा मैं तेज बोल रही हूँ ना, तो मेरी गुड़िया सोती सोती जाग गई है, है ना, और इसको रुला के मैं वीडियो बना नहीं सकती, और वीडियो अब 20 मिनट का हो गया है, तो इसे बीच में मैं छोड़ना भी नहीं चाहती। ठीक है, चलिए, एक माँ का कर्तव्य सबसे पहले है, आप लोग बड़े हैं समझ जाएँगे, लेकिन ये छोटी सी प्यारी सी गुड़िया तो ये नहीं समझ पाएगी, इसलिए थोड़ा बहुत जो डिस्टर्बेंस बीच में हो ध्यान नहीं दीजिएगा, और ध्यान देंगे तो भी भाई मैं इसी प्रकार से आपको पढ़ा पाऊँगी। तो अब ये सब चीज़ें देखिए, अब यहाँ से इसको नहीं समझना, कबीर को समझिएगा, क्योंकि यहाँ से नाथपंथियों से ये भावना कहाँ जाएगी, कबीर में जाएगी भक्ति काल के अंतर्गत। अब वो अशिक्षित वर्ग हैं तो शास्त्रों का तो ज्ञान उनको है नहीं, इसलिए उनको उन्होंने उनका विरोध करना प्रारंभ कर दिया, ऐसा शुक्ल जी कहते हैं। ठीक है, अब रहस्यवादी इन्होंने स्वयं को प्रदर्शित किया, और क्योंकि भाई रहस्यवादी रहस्यात्मक बातें इन्होंने की, क्योंकि शास्त्र का ज्ञान इनको नहीं था कि उसको पूरा खोल के वो शास्त्र स्पष्ट कर सकें, है ना। और जरूरी भी समझते थे, सदगुरु का महात्म सिद्धों में भी था, नाथों में था, और गुरु कबीर में भी था, है ना। कबीर ने तो बहुत अच्छे अच्छे दोहे के आगे से सदगुरु मिलिया दीपक दिया हाथी, ये प्रश्न पूछा हुआ ही है। और गुरु गोविंद दोनों खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिला। इसी के साथ बहुत सारी चीज़ों से गुरु के महत्ता को प्रतिपादित किया है नाथों ने भी, और सिद्धों में भी था, नाथों ने और बढ़कर किया, और कबीर ने उसको फिर और प्रसिद्धि दी। लेकिन ये सारी चीज़ें, सारे परिवर्तन अचानक नहीं होते। जो भी बात के विद्वान होते हैं वो अपने पूर्ववर्तियों से कुछ ना कुछ ग्रहण करते हैं, अपने पूर्वजों से। जो मैं समझाना चाह रही हूँ वो आपको एक विस्तृत फलक पे मैं ले जाना चाहती हूँ, ताकि आप आदिकाल के सिद्धनाथ से कनेक्ट कर पाएं कबीर को, कि ये लोग क्यों इस तरीके की वाणी बोलते थे। नाथपंथ के जोगी कान की लौ में बड़े बड़े छेद करके स्फटिक के भारी भारी कुंडल पहना करते थे, इससे कनफटे कहलाते थे। जैसे पहले कहा जा चुका है कि इस पंथ का प्रचार राजपूताने और पंजाब की ओर ही अधिक रहा। अतः जब मत के प्रचार के लिए इस पंथ में भाषा के भी ग्रंथ लिखे गए, तब उधर की ही प्रचलित भाषा का व्यवहार किया गया। उन्हें मुसल, उन्होंने मुसलमानों को भी अपनी वाणी सुनानी रहती थी, जिसकी बोली अधिकतर दिल्ली के आसपास की खड़ी बोली थी। इससे उसका मेल भी उनकी वाणियों में अधिकतर रहता था। इस प्रकार नाथ पंथ के इन जोगियों ने परंपरा साहित्य की भाषा या काव्य भाषा से जिसका ढांचा नागर अपभ्रंश या ब्रज का था, अलग एक सदुकड़ी भाषा का सहारा लिया, जिसका ढांचा कुछ खड़ी बोली लिए राजस्थानी था।
ठीक है, समझ में आई? सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग तो आपने बहुत बार सुना होगा कबीर के साथ। तो क्यों कारण था? क्योंकि भाई इन्हें मुसलमानों को भी तो अपनी बात समझानी थी और शासन कहाँ रहा था? दिल्ली तो राजधानी रही थी। तो सधुक्कड़ी भाषा में कौन कौन सी बोलियों का मेल हो गया? नागर अपभ्रंश। नागर अपभ्रंश यानी जो नगर में बोली वाली, यानी थोड़ी सी शुद्ध अपभ्रंश या ब्रज का था। ठीक है, तो ब्रज हो गई, इनकी बोलियों में जिसका मिश्रण था वो ब्रज हो गई, खड़ी बोली हो गई, राजस्थानी हो गई, इनका मिश्रण हो गया सधुक्कड़ी भाषा में। अब जब प्रश्न पूछा जाएगा तो क्योंकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो गलत नहीं होगा। ठीक है, अब जैसा कि मैंने आपको बताया, देखिए मैं, मैंने जब नेट परीक्षा दी थी ना, उस समय गुड़िया छोटी थी तो मैं बहुत ज़्यादा मैं पढ़ नहीं पाई थी, मतलब तथ्य मैं नहीं रट पाई थी क्योंकि मुझे तथ्य याद करने का समय ही नहीं मिला। वैवाहिक जीवन के बाद पारिवारिक व्यस्तताएं होती हैं और उससे भी बढ़कर जिम्मेदारियां होती हैं और एक माँ के रूप में तो जिम्मेदारियों की कोई अंत ही नहीं है। तो उस समय मैं तथ्यों को नहीं रट पाई थी, मतलब रटने से मतलब याद नहीं कर पाई थी कि कौन सा किस सन, सन में कभी हुआ। लेकिन अच्छी बात यह थी कि मेरे माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर है और जब मेरे माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर हो हैं या आपके माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर है तो बहुत से प्रश्नों के उत्तर रटने नहीं पड़ेंगे। अब जब सधुक्कड़ी भाषा आपसे पूछी जाएगी तो आपको ये समझ में आएगा कि नाथ पंथों ने जो सधुक्कड़ी भाषा यूज़ की थी उसमें मुसलमानों को भी वो थोड़ा बहुत अपनी भाषा सुनाते थे। पूर्व में मैं स्पष्ट कर चुकी हूँ कक्षा की शुरुआत में कि किस प्रकार मुसलमानों में भी प्रभाव था और क्षेत्र क्या था इनका। हम जान के आए हैं कि सिद्धों ने तो पूर्व की तरफ यानी बिहार, उड़ीसा और बंगाल की तरफ अपना वो फैलाया है ना, बिहार सॉरी असम है ना, बिहार नहीं था, बिहार, बंगाल और उड़ीसा, ठीक है, बिहार, बंगाल और उड़ीसा की तरफ फैलाया और इन्होंने पश्चिम की तरफ फैलाया। तो पश्चिम में राजस्थान आ गया, खड़ी बोली आ गई, उधर की तरफ दिल्ली के आसपास इनका रहा मुसलमानों का, उनको भी सुनाई और वो समझ सकें इसलिए खड़ी बोली में भी लिखा, नागरी अपभ्रंश और ब्रज में भी लिखा, ब्रज का क्षेत्र आ गया उधर, है ना। तो वो सब चीज़ें आपको अब याद रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप यदि ये वीडियो अब तक भी देख रहे हो और लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिएगा, है ना। आप वीडियो लाइक नहीं करते हो तो बहुत कष्ट होता है कि इतनी मेहनत से आपके लिए क्लास बनाई जाती है, समझाया जाता है आपको, और आप वीडियो लाइक भी नहीं कर सकते। मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि महंगे कोचिंग संस्थानों में पैसे दे के आप लोग पढ़ लेते हैं, यहाँ आपको फ्री में चीज़ पढ़ने को मिल रही है, लेकिन एक लाइक, और जो लोग नहीं जानते हैं, नए, बहुत से लोगों का मिट्ठू शोर मचा रहा है, पता नहीं उसको क्या चाहिए, तो आप लोग लाइक भी नहीं कर सकते। जिनको लाइक का नहीं पता है तो मैं बताऊं, जो ऊपर की तरफ अंगूठा बना हुआ है ना, वो लाइक का निशान है, जो ग्रे से कलर से या वाइट से कलर से आपके फ़ोन में, उसे जैसे ही दबाएंगे वो ब्लू कलर का हो जाएगा। इसका मतलब होगा कि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है। जो लोग पहली बार हैं उनके चैनल पे यदि सब्सक्राइब रेड कलर से आ रहा है आप, आपके उस पर लिखा हुआ फ़ोन पे, तो उसको दबाइएगा तो वो ग्रे से कलर का हो जाएगा, घंटी वाला बटन आएगा, उसमें ऑल वाला ऑप्शन आपको प्रेस करना है। थोड़ा सा वीडियो को ऊपर की तरफ चलाएंगे आप चीज़ों को तो कमेंट बॉक्स आएगा, वहां आपको कमेंट करना है कि आज के वीडियो से आपने क्या सीखा। यदि आप साथ साथ चलना चाहते हैं और वास्तविक रूप से शुक्ल को समझना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा क्या समझ में आया।
नहीं लिखना चाहते तो कमेंट बॉक्स में कुछ भी साइन लगा के भेज दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि कौन से विद्यार्थी हैं जो नियमित रूप से इस कक्षाओं से जुड़ रहे हैं, ताकि कोई जब इन्फॉर्मेशन मुझे देनी हो तो कम से कम उन तक मैं सबसे पहले अपनी इन्फॉर्मेशन पहुँचा पाऊँ, है ना। बहुत से लोग तो वीडियो की लेंथ देखकर ही इसको नहीं पढ़ेंगे, यार किताब कौन पढ़े, कहीं से नोट्स ले लेंगे और पार लग जाएगा, है ना, बेड़ा पार हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपनी अपनी आ, समझ है, अपना अपना तरीका है पढ़ने का। चलिए, देश भाषा की इन पुस्तकों में पूजा, तीर्थाटन आदि के साथ हज, नमाज आदि का भी उल्लेख पाया जाता है। इस प्रकार की एक पुस्तक का नाम है काफिर बोध, ठीक है। अब क्यों पाया जाता है ये सब क्लियर हो गया। नाथपंथ के उपदेशों का प्रभाव हिंदुओं के अतिरिक्त मुसलमानों पर भी प्रारंभिक काल में पड़ा है। बहुत से मुसलमान निम्न श्रेणी के ही सही नाथपंथ में आए। अब भी इस प्रदेश में बहुत से मुसलमान जोगी गेरुआ वस्त्र पहने, गुदड़ी की लंबी झोली लटकाए, सारंगी बजा बजा कर कली के अमर राजा भर्तरी के गीत फिरते गाते फिरते हैं और पूछने पर गोरखनाथ को अपना आदि गुरु बताते हैं। ये राजा गोपीचंद के भी गीत गाते हैं जो बंगाल में चटगांव के राजा थे और जिनकी माता मैनावती कहीं गोरखनाथ की शिष्या और कहीं जालंधर की शिष्या कही गई है। बंगाल में भी तो सिद्ध था ना, सिद्ध था, और जालंधर नहीं तो सबसे पहले अपने को अलग करके पंजाब में आए थे। तो अब गोपीचंद के गीत भी ये गाए जाते हैं। जैसा कि मैं आपको पूर्व में बता चुकी हूँ कि भर्तरी जो अलवर में है ना, भर्तरी का स्थान, वहाँ की इसकी चर्चा हो रही है। अलवर राजस्थान के अंतर्गत है। तो वहाँ पे खूब आपको ये गाने और एक इनका एक समय होता है जब भर्तरी का मेला बढ़ता है तो उस समय खूब आपको ये आते हैं नाथ वाले मांगने करने और ये ऐसे चमत्कार दिखाते हैं, है ना। ऐसे गेहूं के कुछ दाने आपके हथेली पर रख देंगे, फूंक मार आपसे हथेली बंद करने को कहेंगे, फिर फूंक मार के हथेली खोलेंगे तो वो गेहूं के दाने गायब हो जाते थे। तो ये लोग कैसे चमत्कार करते थे पता नहीं, पर ये कनफटे साधु आते थे, आते हैं गाँव में अब भी। देशभाषा में लिखे गोरख पंथ की पुस्तकें गद्य और पद्य दोनों में हैं और विक्रम संवत 1400 के आसपास की रचनाएं, इसीलिए गोरखनाथ को प्रथम गद्यकार माना है, माना जाता है, क्योंकि इनकी पुस्तकें गद्य और पद्य दोनों में है। इनमें सांप्रदायिक शिक्षाएं जो पुस्तकें पाई गई हैं उनके नाम है गोरख गणेश गोष्ठी, महादेव गोरख संवाद, गोरखनाथ जी की सत्रह कला, गोरख बोध, दत्त गोरख संवाद, योगेश्वरी साखी, नई वही बोध, विराट पुराण, गोरखसार, गोरखनाथ की वाणी। ये सब ग्रंथ गोरख के नहीं, उनके अनुयायी शिष्यों के रचे हैं। तो इसी प्रकार इनको शिव के साथ इनका संवाद हुआ था। ये सारी जो है कथाएं प्रचलित हैं जनसामान्य में, जनश्रुति और लोक कथा के रूप में। गोरख के समय जो भाषा लिखने पढ़ने में व्यवहृत होती थी उसमें प्राकृत या अपभ्रंश के शब्दों का थोड़ा या बहुत मेल अवश्य रहता था। उपयुक्त पुस्तकों में नरवई बोध के नाम में ही अपभ्रंश का आभास है। इन पुस्तकों के अधिक में अधिकतर संस्कृत ग्रंथों के अनुवाद हैं। यह बात उनकी भाषा के ढंग से ही प्रकट होती है। विराट पुराण के संस्कृत के वैराट पुराण का अनुवाद है, गोर अनुवाद है। गोरखनाथ के ये संस्कृत ग्रंथ पाए जाते हैं। तो विराट पुराण जो है वो संस्कृत के वैराट पुराण का अनुवाद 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 है। सिद्ध सिद्धांत पद्धति, विवेक मार्तंड, शक्ति संगम तंत्र, निरंजन निरंजन पुराण, वैराट पुराण। हिंदी भाषा में लिखी पुस्तकें अधिकतर इन्हीं के अनुवाद का सार हैं। हाँ, साखी और वाणी में शायद कुछ रचना गोरख की हो, पद का नमूना देखिए। स्वामी तुम ही गुरु गो स्वामी तुम ही गुरु गोसाई, तुम्हें जो शिव सबद एक बूझिवा, निरारंभे चेला कुण विधि रहे, सतगुरु होए सो पूछा कहे। अबदू रहया हाटे बाटे रूप विरश की छाया, तजीवा काम क्रोध लोभ मोह संसार की माया। सिद्धों और योगियों का इतना वर्णन करके इस बात की ओर ध्यान दिलाना हम आवश्यक समझते हैं कि उनकी रचनाएँ तांत्रिक विधान, योग साधना, आत्मनिग्रह, श्वास निरोध, भीतरी चक्रों और नाड़ियों की स्थिति, अंतर्मुख साधना आदि के महत्व, साधना के महत्व इत्यादि की सांप्रदायिक शिक्षा मात्र हैं। जीवन की स्वाभाविक अनुभूति और दशाओं से उनका कोई संबंध नहीं, अतः वे शुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आती। देखिए, ये जो प्रसंग है ना, ये एक काफी महत्वपूर्ण चीज है, शायद अभी आप इसको न समझें। ये एक तो आप इसको परीक्षा की दृष्टि से हाईलाइट कर लीजिएगा। अब शुक्ल जी कहते हैं कि जीवन की स्वाभाविक अनुभूति और दशाओं से सिद्ध साहित्य का कोई संबंध नहीं है, अतः वह शुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आती। आदिकालीन साहित्य के अंतर्गत इसकी गणना इन्होंने नहीं की है, क्योंकि इनका जीवन और जगत से कोई संबंध है ही नहीं। योग साधना, तांत्रिक विधान, सांस को कैसे रोकना है, भीतरी चक्र, ये सब की इसके बारे में जानकारी दी गई थी। अतः इसको हम प्रमुख प्रवृत्तियों के रूप में तो धारण नहीं कर सकते और साहित्य के अंतर्गत इसका स्थान नहीं दिया इन्होंने, शुक्ल जी ने। उनको उसी रूप में ग्रहण करना चाहिए जिस रूप में ज्योतिष, आयुर्वेद आदि के ग्रंथ, उनका वर्णन केवल यहाँ दो बातों के से विचार से किया गया। अब देखिए, जब हम हमारे जो हिंदू साहित्य के जो ज्योतिष और आयुर्वेद के ग्रंथ हैं उनकी गणना तो हम साहित्य के अंतर्गत नहीं करते ना। जब हम हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ते हैं तो हम जनता की चित्रवृत्तियों का प्रतिबिंब है वो, तो हम उन्हीं पुस्तकों का अध्ययन करते हैं जो जनता से जुड़ी हुई है, समाज से जुड़ी है। अब ये ज्योतिष और आयुर्वेद की पुस्तकों को जब हम साहित्य के अंतर्गत नहीं लेते तो सिद्ध और नाथों ने जो कुछ लिखा है जीवन के बारे में, मनुष्यों के बारे में, समाज के बारे में तो लिखा नहीं है। ये जो लिखा है ये मैंने आपको पढ़ के सुना दी तीन चार चीजें, तो इनके बारे में लिखा है। अतः शुक्ल जी ने इसको साहित्य में स्थान नहीं दिया। समझने की बात यह है कि इसी का बाद में हजारी प्रसाद द्विवेदी सहित अन्य विद्वानों ने विरोध किया कि अगर आप इन पुस्तकों को आदिकाल के अंतर्गत समाहित नहीं करते हैं, आदिकालीन साहित्य के अंतर्गत, तो फिर तो जैन साहित्य और जो बाद में बहुत सारा साहित्य लिखा गया है वो सब बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो ये सब विवाद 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 चला था।
पहली बात है भाषा। सिद्धों की उद्धृत रचनाओं की भाषा देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है, यह तो स्पष्ट है। उन्होंने भरसक उसी सर्वमान्य व्यापक काव्य भाषा में लिखा है। 8 जुलाई 2018 को पूछा गया था। पूछा जो गया था वो ऐसे है, सिद्ध साहित्य के अंतर्गत चौरासी सिद्धों की वे साहित्यिक रचनाएँ आती हैं जो तत्कालीन लोक भाषा हिंदी में लिखी गई थी, संध्या भाषा, ठीक है। ये स्पष्ट है, इस लाइन से भी स्पष्ट है कि देश भाषा यानी लोक भाषा में लिखी गई थी, जो उस समय गुजरात, राजपूताने और ब्रजमंडल से होकर बिहार तक पढ़ने लिखने की शिष्ट भाषा थी। पर मगध में रहने के कारण सिद्धों की भाषा में कुछ पूर्वी प्रयोग भी जैसे भैले बुढ़ले मिले हैं। पुरानी हिंदी की व्यापक पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा का ढांचा शौरसैनी प्रसूत अपभ्रंश अर्थात ब्रिज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। वही ढांचा हम उद्धृत रचनाओं के जो सो मारियाँ पड़ियो जाए किंजे करंत जावे जब तक ताप तब तक मैये कोई इत्यादि प्रयोगों में पाते हैं। ये प्रयोग मागधी प्रसूत पुरानी बांग्ला का नहीं, शौरसैनी प्रसूत पुरानी पश्चिमी हिंदी के हैं। सिद्ध कड़म्बा की रचनाओं को यदि हम ध्यानपूर्वक देखें तो एक बात साफ झलकती है कि वह यह है कि उनके उपदेश की भाषा तो पुरानी टकसाली हिंदी है, पर गीत की भाषा पुरानी बिहारी या पूर्वी बोली ही है। यही भेद हम आगे चलकर कबीर की साखी रमैनी की भाषा में पाते हैं। साखी की भाषा तो खड़ी बोली राजस्थानी मिश्र सामान्य भाषा सदुकड़ी है, पर रमैनी के पदों की भाषा में काव्य की ब्रज भाषा और कहीं कहीं पूर्वी बोली भी मिलती है। यानी यानी कि मतलब जो प्रचलित जो भाषा उसका प्रयोग इन्होंने किया है, जो लोक के लिए है, समझ में आ जाए लोगों को। सिद्धों में सरह सबसे पुराने अर्थात विक्रम संवत छह सौ नब्बे के हैं। सरहपात का समय शुक्ल जी ने माना है विक्रम संवत छह सौ नब्बे। अतः हिंदी काव्य भाषा के पुराने रूप का पता हमें विक्रम की सातवीं शताब्दी के अंतिम चरण में लगता है। हिंदी काव्य भाषा का जो पुराना रूप है उसका पता कब चलेगा? विक्रम की सातवीं शताब्दी में हमको मिलता है, जिसमें सरहपात के ग्रंथ हमें मिलते हैं छह सौ नब्बे में। दूसरी बात यह है कि सांप्रदायिक प्रवृत्ति की ओर उनके संस्कार की परंपरा वज्रयानी सिद्धों ने निम्न श्रेणी के प्राय शिक्षित जनता के बीच जिस प्रकार के भावों के लिए जगह निकाली ये दिखाया जा चुका है। उन्होंने बाह्य पूजा, जाति पाति, तीर्थाटन इत्यादि के प्रति उपेक्षा बुद्धि का प्रचार किया। रहस्यदर्शी बनकर शास्त्र के विद्वानों का तिरस्कार करने और मनमाने रूपकों के द्वारा अटपटी वाणी में पहेलियां बुझाने का रास्ता दिखाया। घट के भीतर चक्रनाड़ियां, शून्य देश आदि मानकर साधना कहने की बात परंपरा फैलाई। नाद बिंदु, सुरती नृत्य ऐसे शब्दों की उद्धरणी करना सिखाया और यह परंपरा अपने ढंग पर नाथपंथियों ने भी जारी रखी। आगे चलकर भक्ति काल में निर्गुण संत संप्रदाय किस प्रकार के वेदांत के ज्ञानवाद सूफियों के प्रेमवाद और वैष्णवों के अहिंसावाद और प्रगतिवाद को मिलाकर सिद्ध और योगियों द्वारा बनाए गए इस रास्ते पर चल पड़ा, यह आगे दिखाया जाएगा। कबीर आदि संतों को नाथपंथियों से जिस प्रकार साखी और वाणी शब्द मिले, उसी प्रकार साखी और वाणी के लिए बहुत कुछ सामग्री और सधुक्कड़ी भाषा भी। ठीक है, आठ जुलाई 2018 को यह भी पूछा गया है कि निर्गुण पंथियों ने वेदांत, क्या मतलब ज्ञानवाद और प्रेमवाद कहाँ से लिया? तो ज्ञानवाद कहाँ से लिया? वेदांत से लिया। और प्रेमवाद कहाँ से लिया? सूफियों से लिया। ठीक है, क्योंकि इनकी क्लिष्ट वाणी जनता समझ नहीं पा रही थी, सब सब जनता के लिए तो थी नहीं। तो फिर इसमें प्रेम के तत्व का मतलब दुरूह वाणी हो गई थी, ये ज़्यादा ही इसमें साधना ही साधना की बात थी। तो फिर इसमें प्रेम के तत्व को जोड़ दिया कबीर ने, और इसीलिए तो कवि श्रेष्ठ हो गए, क्योंकि उन्होंने प्रेम तत्व को इसमें जोड़ दिया। नाथपंथियों ने कुछ चीज़ें साथ सिद्धों से ली, कुछ छोड़ दी। ऐसे ही चल के आगे कबीर ने कुछ चीज़ें ले ली, कुछ चीज़ें छोड़ दी और जो अच्छी चीज़ें लेते गए, बुरी चीज़ों को छोड़ते गए, प्रसिद्धि पाते गए उसी आधार पे, ठीक है? पूरी लाइन दोबारा ध्यानपूर्वक आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक के ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। सदुकड़ी भाषा भी यहीं से गई है, कबीर की भाषा कौन सी है? सदुकड़ी, वो भी यहीं से गई है। साखी और वाणी की परंपरा भी यहीं से गई है। ये दो ही बातें दिखाने के लिए इस इतिहास में सिद्ध और योगियों का विवरण दिया गया है। उनकी रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक सारणियों, अनुभूतियों और दशाओं से कोई संबंध नहीं। वे सांप्रदायिक शिक्षा मात्र हैं, अतः शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं आ सकती। उस रचना उस रचना की परंपरा को हम काव्य या साहित्य की कोई धारा नहीं कह सकते। अतः धर्म संबंधी रचनाओं की चर्चा छोड़ अब हम सामान्य साहित्य की जो कुछ सामग्री मिलती है उसका उल्लेख उनके संग्रहकर्ताओं और रचयिताओं के क्रम से करते हैं। आप समझ गए हैं? दिसंबर 2019 में भाई ये पूछा हुआ है, लेटेस्ट है, देख लीजिएगा कि ये दो बातें दिखाने के लिए ही इतना सिद्ध साहित्य और nath sahitya शुक्ल जी ने हमको पढ़ा दिया। कौन सी दो बातें? कि ये चीज हम सीखें कि सिद्ध और योगियों का जो विवरण दिया है उनकी रचनाओं का जीवन की स्वाभाविकता से कोई संबंध नहीं है, वे सांप्रदायिक शिक्षा मात्र है, अतः शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं आ सकती और उन्हें कोई साहित्य की धारा हम नहीं मान सकते। इसी के साथ ये nath sahitya का टॉपिक मैं यहाँ समाप्त करती हूँ। कल हेमचंद्र से शुरू करेंगे और उसके बाद देखिए धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और उसके बाद ये दो नंबर का प्रकरण काफ़ी लंबा हो गया है, तो देखते हैं इसके अलावा ऐसे कौन से कवि हैं जिनको हम कवि कह सकते हैं और जिनकी रचनाओं को हमें उनके सन के साथ, संवत के साथ याद करना है, जो पूछी जाएंगी। कल चर्चा करेंगे। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अगर आप लोगों का रुझान ही इस ग्रंथ को आगे ले जाएगा। मिलते हैं कल कक्षा के साथ, नई कक्षा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।